नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। BA 2nd year में जैविक खेती, जैविक कृषि, ठीक है ना, तो इस सब्जेक्ट पर आज फिर से हम एक नया मॉडल पेपर लेकर आ चुके हैं। हालांकि आज के इस मॉडल पेपर में पांच क्वेश्चन मैं एक्स्ट्रा दूंगा, हमेशा हर मॉडल पेपर में पंद्रह क्वेश्चन देता हूं, आज के इस मॉडल पेपर में बीस क्वेश्चन देने वाला हूं, क्योंकि थोड़ी सी कंफ्यूजन बनी हुई थी पांच प्रश्नों को लेकर के, इसलिए वो रिस्क ना लेते हुए और वो पांच प्रश्न मैंने और इंक्लूड कर दिए ताकि आप हर एक तरह के रिस्क से एकदम फ्री रहे, ठीक है ना। तो आज के सेशन में हम बीस प्रश्न जैविक कृषि की प्रक्रिया वाले सब्जेक्ट पर कवर करने वाले हैं। ध्यान से सुनिएगा, कोई यूनिवर्सिटी इसको BA 1st year में ले रही है, बीए, बीएससी, बीकॉम, बीएचएससी, बीबीए, इन सभी सब्जेक्टों में, इन सभी कोर्सों में जो है ये वाला सब्जेक्ट देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आप सभी के लिए जिसके भी सिलेबस में जैविक कृषि की प्रक्रिया वाला सब्जेक्ट है उन सभी के लिए है ये मॉडल पेपर Exam_2024 के लिए। इसका कॉन्टेंट हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आपको प्राप्त होने वाला है। आइए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। पहली बार यदि क्लास को देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, थोड़ा नोटिफाई करवा दूं, हाँ, कि इस ये एक वोकेशनल कोर्स है और इसकी जो आंसर शीट होगी, आंसर शीट होगी वो भी आपको अवेलेबल होगी। डिस्क्रिप्शन के माध्यम से आपको इसकी आंसर शीट भी मिलेगी, क्लियर है, जहां से आप रिवीजन लगा सकते हैं। और कुछ यूनिवर्सिटियां ऐसी है जो आ, कुछ यूनिवर्सिटी that means की सिर्फ एक यूनिवर्सिटी ऐसी है जो कल एग्जाम ले रही है, तो उन बच्चों के लिए सिर्फ रात का टाइम है, सिर्फ आज रात का, तो ये इन बीस प्रश्नों का रिवीजन फटाफट लगा लीजिए आज रात भर, है ना, जग, सोने की जरूरत नहीं है, रात भर जगिए, बीस प्रश्नों का अच्छे से रिवीजन लगाइए, कल एग्जाम देने के बाद में खूब सुकून की नींद सोइएगा। और बाकी यूनिवर्सिटियों का के एग्जाम में, अभी इस पेपर के एग्जाम में समय है, तो आप लोगों से विशेष रिक्वेस्ट है मेरी कि आंसर शीट को डाउनलोड करके और बेहतर तरीके से इसका रिवीजन लगाइएगा। और एक बार प्लेलिस्ट को जरूर विजिट करना दोस्तों, सभी से बोल रहा हूं मैं, प्लेलिस्ट को जरूर विजिट करना। प्लेलिस्ट में आपको BA first second third year के आपके सभी सब्जेक्ट पूरे डिटेल में मेरे द्वारा पढ़ाए गए हैं, वो सब मिल जाएंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, कोई चार्जेस कोई फीस नहीं है। साथ में उसके नोट्स भी उसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, ठीक है, जहां से आप आसानी से डाउनलोड करके और अपने स्टडी को बेहतर बना सकते हो। आइए शुरू करते हैं। तो लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन जैविक कृषि की प्रक्रिया, बीस प्रश्नों पर हम पहले बात करेंगे। तो इसमें पहला क्वेश्चन है जैविक एवं शुद्ध जैविक खेती किसे कहते हैं? जैविक एवं शुद्ध जैविक खेती किसे कहते हैं? जहां मैं मार्क कर रहा हूं वो मेन टर्म है आपकी, आप बार बार बताने की आवश्यकता नहीं है। जैविक खेती के उद्भव एवं अवधारणा को संक्षेप में समझाइए, ठीक है ना। तो टर्म, मेन टर्म क्या है आपकी? जैविक एवं शुद्ध जैविक खेती। तो जैविक खेती क्या होती है इसको बताना है, इसका उद्भव और अवधारणा के बारे में आपको बताना है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है जैविक खेती के महत्व और लाभ बताने हैं।
ठीक है, अब चूंकि देखा जाए तो यही प्रश्न है, जैविक खेती जब आप पढ़ोगे अच्छे पूरे विस्तार से तो आपको इसका उद्भव, अवधारणा, महत्व और लाभ सब एक साथ ही देखने को मिल जाएंगे। अथवा में दिया गया है जैविक खेती मानव प्रजाति के लिए वरदान है, तो यहां पर आपसे दोस्तों अथवा में है इसके महत्व या लाभ ही इसके मानव जाति के लिए वरदान हो जाएंगे। क्लियर है ना, सिर्फ शब्दों का हेरफेर है, मेन कॉन्सेप्ट वही है। जहां पर भी अथवा में प्रश्न आ रहे हैं मेन कॉन्सेप्ट आपका वही रहेगा। तो जैविक खेती के महत्व और लाभ या जैविक खेती मानव प्रजाति के लिए वरदान है, अथवा में है जैविक खेती के लाभ को विस्तार से समझाइए। कॉन्सेप्ट सेम है, कोई चेंजेस नहीं है। अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न नंबर तीन है जैविक खेती के कार्य क्षेत्र को समझाइए। जैविक खेती का कार्य क्षेत्र या जैविक खेती का मूलभूत सिद्धांत। क्लियर है, ये दो अलग अलग कॉन्सेप्ट है, जहां पर सेम कॉन्सेप्ट है वो ही बताते चल रहा हूं और जहां अलग अलग कॉन्सेप्ट है वो ही बताते चल रहा हूं मैं आप लोगों को। तो जैविक खेती के कार्य क्षेत्र और जैविक खेती का मूलभूत सिद्धांत, तीसरा क्वेश्चन आपका, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। चौथा क्वेश्चन है एकीकृत या समन्वित कृषि प्रणाली क्या होती है। एकीकृत या समन्वित कृषि प्रणाली क्या होती है, इसके लाभ बताने हैं आपको, इस प्रणाली के लाभ बताने हैं। अथवा में पूछा गया है एकीकृत या समन्वित कृषि प्रणाली से और अधिक आमदनी हेतु क्या प्रयास करने चाहिए। इन सब का आंसर आपको मिलने वाला है, आंसर शीट में मैं आपको देने वाला हूं, ठीक है ना। चलिए पांचवा प्रश्न है जैविक कृषि के संबंध में विभिन्न फसल प्रणालियों को संक्षेप में समझाइए। विभिन्न फसल प्रणाली, तो फसल प्रणाली लेकिन किसके परिप्रेक्ष्य में, जैविक कृषि के परिप्रेक्ष्य में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न नंबर छह है कृषि प्रणाली की एफएसए, एफएसए की अवधारणा को आरंभ करने के लिए अपनाई गई क्रियाविधि को समझाइए। तो कृषि प्रणाली में एफएसए, एफएसए क्या है, एफएसए ये विस्तार दिया गया है। एफएसए ये एक फार्मिंग सिस्टम है, तो ये एक्चुअल में क्या है इसकी अवधारणा बतानी है, साथ ही साथ में इसकी क्रियाविधि बतानी है कि एफएसए को अपनाने के लिए किस प्रकार की प्रोसेस को अपनाना होता है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न नंबर सात है जैविक खेत का विकास, जैविक खेत का विकास कैसे किया जाता है, इसके महत्वपूर्ण चरणों या विधियों को संक्षेप में समझाइए, ठीक है। तो जैविक खेत, जहां पर जैविक कृषि करनी होगी या जहां पर जैविक कृषि की जाती है उसी को हम जैविक खेत बोलेंगे। तो जैविक खेत किसी भी एक, एक सामान्य खेत को जैविक खेत बनाने के लिए कौन-कौन सी विधियों या कौन-कौन से चरणों को फॉलो किया जाता है उसको बताना होगा आपको। अथवा में है जैविक खेत विकास पर एक लेख लिखिए, जैविक खेत विकास पर एक लेख लिखिए, मतलब एक सामान्य सी भूमि है उसको जैविक खेत में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए कौन-कौन सी स्टेप को फॉलो करना होगा। क्लियर है, ऑर्गेनिक फार्म बनाने के लिए। क्लियर हुआ। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर आठ है जैविक खाद किसे कहते हैं, जैविक खाद बनाने की प्रक्रिया। दो कॉन्सेप्ट है, जैविक खाद क्या होता है और इसकी प्रक्रिया क्या है, जैविक खाद बनाने की प्रक्रिया क्या है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है जैव उर्वरकों के लाभ को समझाइए। जैव उर्वरकों के लाभ या जैव उर्वरकों के प्रयोग में कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए।
तो कौन कौन सी सावधानी रखना चाहिए, यहाँ पर भी आप जो है जैव उर्वरक बनाने की एक पूरी प्रक्रिया पढ़ेंगे, उसमें पूरी स्टेप बतानी होगी आपको, और स्टेप के साथ में ये बताना होगा कौन सी स्टेप में कौन कौन सी सावधानी आपको रखनी चाहिए। तो जैव उर्वरक के लाभ बताते हुए उसकी प्रक्रिया के बारे में वर्णन करना है यहाँ। क्लियर है। प्रश्न नंबर 10 फटाफट लेंगे, सेशन को जल्दी कंप्लीट करेंगे क्योंकि हम समय से ज्यादा लेट हो चुके हैं, तो फटाफट सिर्फ हम जो 20 प्रश्न मैंने बताए हैं उनको डिस्कस करेंगे और इसकी आंसर शीट के लिए मैं आपको लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जिसको डाउनलोड करके आप आज शाम से तैयारी कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, पादप पोषक तत्वों के श्रेणीकरण या वर्गीकरण को समझाइए। पादप पोषक तत्वों को, पादप पोषक तत्वों के श्रेणीकरण या वर्गीकरण को समझाना है। यहां पर आपको ग्रेडेशन या क्लासिफिकेशन बताना है। क्लासिफिकेशन किसका? पादप पोषक तत्वों का। ठीक है, प्रश्न नंबर 11 है, पादप वृद्धि या पौधों की वृद्धि किसे कहते हैं? पादप वृद्धि या पौधों की वृद्धि क्या होती है? पादप वृद्धि के विभिन्न चरण, स्टेप बतानी है। What is plant growth और plant growth, different phases of the plant growth, ठीक है ना। तो कौन कौन से ऐसे चरण हैं जिसके माध्यम से पादप की वृद्धि होती है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, कार्बनिक एवं अकार्बनिक उर्वरक क्या होते हैं? तो कार्बनिक और अकार्बनिक उर्वरक, अब कार्बनिक उर्वरक तो यही हो जाएंगे जैसे पादप वृद्धि वाले पोषक तत्व, जैसे कि जो जैविक कृषि में यूज होते हैं वो सब कार्बनिक जो है उर्वरकों में के उर्वरकों में शामिल हो जाएगा। अकार्बनिक उर्वरक जो जैविक कृषि में नहीं आते वो सब अकार्बनिक उर्वरक होंगे। ठीक है, तो इनके बारे में, दोनों के बारे में सेपरेटली आपको पहले बताना होगा। इसके बाद में इनमें पोषक तत्वों को ग्रहण कैसे किया जाता है, कार्बनिक या अकार्बनिक उर्वरक के बारे में बताते हुए आपको बताना है कि पोषक तत्वों को ग्रहण इनके अंतर्गत कैसे किया जाता है। प्रश्न नंबर तेरह है, एकीकृत कृषि प्रणाली क्या है? एकीकृत कृषि प्रणाली क्या है, इसके लाभ बताना है, अथवा में एकीकृत पौध पोषण क्या होता है, एकीकृत पोषण तत्व प्रबंधन के घटक एवं लाभों का वर्णन करना है। अब देखिए कॉन्सेप्ट यहां पर आपको अथवा वाले प्रश्नों में सेम मिलेगा। अथवा वाले प्रश्न लाने के पीछे सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि आप इसकी अर्थात कि एग्जाम की भाषा शैली को अच्छे से समझ पाए। भाषा शैली का डिफरेंस होता है और हम एग्जाम में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो वो कंफ्यूजन से आपको बच के चलना है। चलिए प्रश्न नंबर चौदह लेते हैं, ग्रामीण खाद या गोबर खाद की रचना को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं, समझाइए। ग्रामीण खाद, ध्यान रखिएगा, गोबर खाद को ही ग्रामीण खाद की संज्ञा दी जाती है, ग्रामीण खाद कहा जाता है। अथवा में है गोबर की खाद के उपयोग की मात्रा खेत में किन बातों पर निर्भर करती है, मतलब किस खेत में एकड़ वाइज कितना खाद, गोबर खाद डाला जाना चाहिए, तो ये किन बातों पर, खेत की किन विशेषताओं पर निर्भर करता है। अथवा में है गोबर की खाद तैयार करते समय किन किन बातों को ध्यान में रखना आवश्यक है, मतलब वही स्टेप प्रोसेस आपको बतानी होगी। क्लियर। प्रश्न नंबर पंद्रह लेते हैं, वर्मी कंपोस्ट। वर्मी कंपोस्ट या केंचुए के, केंचुए से खाद से आप क्या समझते हैं? केंचुए के खाद से आप क्या समझते हैं? केचुए के खाद से, ठीक है। वर्मी कंपोस्ट क्या होता है या केचुए के खाद क्या होता है और इसकी विशेषताएं क्या है। प्रश्न नंबर 16 है हरित खाद, क्या कॉन्सेप्ट है आपका? हरित खाद, और खेतों में हरी खाद देने की विधियों का वर्णन कीजिए। तो मैक्सिमम रूप से आपसे यहाँ पर खाद के बारे में पूछा जा रहा है और उसकी प्रोसेस के बारे में पूछा जा रहा है, तो प्रोसेस आपको बतानी होगी, कंप्लीटली पूरी प्रोसेस के बारे में बताना होगा। ज्यादा लेंथी क्वेश्चन नहीं है इसमें भी, बहुत ईजी और छोटे छोटे कॉन्सेप्ट के माध्यम से दिया गया है, लेकिन पढ़ना बहुत जरूरी है, अन्यथा कंफ्यूजन की कंफ्यूजन से भरा हुआ है ये पूरा विषय ही भरा हुआ है। क्योंकि यहाँ पर उर्वरकों के निर्माण की बात की गई है, उर्वरक कैसे बनाए जाते हैं उसकी प्रोसेस के बारे में मैक्सिमम बात की गई है। अब प्रोसेस जो है अगर थोड़ी सी भी मिक्स होती है उधर उधर तो वहीं पर आपकी कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगी और कंफ्यूजन होते ही जो है आंसर 100% गलत होने की संभावनाएं बढ़ जाएगी। चलिए प्रश्न नंबर 17 है, फसल चक्र क्या होता है? फसल चक्र क्या होता है? क्रॉप रोटेशन क्या होता है? क्रॉप रोटेशन, फसल चक्र को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं समझाइए। क्रॉप रोटेशन को इफेक्ट करने वाले फैक्टर के बारे में आपको यहां बताना होगा। प्रश्न नंबर 18 है, फसल अवशेष क्या है? अवशेष, फसल अवशेष किस के सही उपयोग से होने वाले लाभ बताइए। तो डायरेक्टली अगर कॉन्सेप्ट की बात करूं तो फसल अवशेष क्या होते हैं और इसके लाभ क्या होते हैं। क्रॉप रेडियस, क्रॉप रेडियस, ठीक है ना, और इसके बेनिफिट आपको यहां पर बताने होंगे। प्रश्न नंबर 19 लेते हैं। प्रश्न नंबर आएगा यहां पर टिप्पणी करने के लिए, जिसमें दो कॉन्सेप्ट आपसे पूछे जा सकते हैं। बीजामृत क्या होता है और जीवामृत, माफ कीजिएगा, जीवामृत क्या होता है और बीजामृत क्या होता है। बीजामृत या संजीवक, ये संजीवक और बीजामृत में थोड़ा सा डिफरेंस मिलेगा देखने को, एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जो है चेंज है, बाकी सेम सेम रहेगा। आंसर शीट में मैं आपको अलग अलग से दूंगा, बीजामृत अलग होगा, संजीवक अलग होगा, जिसको पढ़ना है कंप्लीटली समझना दोनों के बारे में। तो ये दो अलग अलग कॉन्सेप्ट होंगे, बीजा जीवामृत और बीजामृत। क्लियर है? ये सब खाद से संबंधित है, सब खाद से ही जैविक कृषि के अंतर्गत खाद से संबंधित कॉन्सेप्ट है ये। प्रश्न नंबर 20 है, आखिरी प्रश्न, जैव उर्वरकों की अवधारणा एवं प्रकार को बताइए। जैव उर्वरक के बारे में आपको बताते हुए उसके प्रकार बताना है, कितने प्रकार के जैव उर्वरक होते हैं, ठीक है ना। जैव उर्वरक की परिभाषा और इसके प्रकार। क्लियर है? तो ये 20 प्रश्न जो एक ऐसे प्रश्न है जो संभवतः अभी YouTube platform पर, किसी भी YouTube platform पर अभी तक जो है इसके आईएमपी क्वेश्चंस नहीं आए हैं, और आए हैं तो विश्वसनीय कितने हैं मैं उनके बारे में कुछ नहीं कह सकता। बाकी इस मॉडल पेपर की विश्वसनीयता जो है आप लोगों ने काफी आप लोगों ने काफी लंबे समय से देखी है और देखते आ रहे हैं। यदि आप मुझे डायरेक्टली सिर्फ यहाँ पर सेकंड ईयर में फॉलो कर रहे हैं तो एक बार आपको प्लेलिस्ट में जाकर के देखना चाहिए। मॉडल पेपर वाली प्लेलिस्ट में आपको सेकंड ईयर के सारे मॉडल पेपर मिल जाएंगे सभी सब्जेक्ट के, और उन पर की गई कमेंटों को देखिए।
स्टूडेंट स्पष्ट कमेंट करते हैं कि 90 परसेंट प्लस फंस रहे हैं किसी, तो मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलते हैं। मैक्सिमम तो क्या आपके क्वेश्चन पेपर में आप खाली नहीं जाओगे, या खाली जो एक भी क्वेश्चन छोड़ करके नहीं आओगे, सारा क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन करके आओगे एग्जाम पेपर में, सब के सब क्वेश्चन बैठते हैं, बिल्कुल फिट बैठते हैं, क्योंकि 15-20 क्वेश्चन मैं आप लोगों को देता हूं, उसमें से सिर्फ आपको 5 क्वेश्चन करने होते हैं और 5 क्वेश्चन 100% इसमें से देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, ये याद रखिएगा, है ना। एनालाइज कीजिए, पुराने प्लेलिस्ट को उठाइए, वहां पर मॉडल पेपर पे जाना और वहां पर आपको देखोगे ना तो आप खुद एनालाइज कर पाओगे कि कितने आईएमपी, ये क्वेश्चन कितने आईएमपी, कितने इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो ये 20 प्रश्न तो थे आपके दीर्घ प्रकृति के, और 6 प्रश्न, मात्र 6, ज्यादा नहीं, सिर्फ 6 प्रश्न में दे रहा हूं आपको लघु प्रकृति के, अर्थात कि 6 अलग कॉन्सेप्ट है। कवर फसल क्या होती है, इसके लाभ बताना है। इसके अलावा कृषि प्रणाली दृष्टिकोण क्या होता है, ये इसकी आवश्यकता क्यों है। तीसरा है केचुआ खाद क्या होता है, ये कैसे तैयार किया जाता है। चार, कॉन्सेप्ट नंबर 4 है पादप वृद्धि का प्रकाश संश्लेषण और श्वसन से संबंध बताना है आपको। कॉन्सेप्ट नंबर 5 है केचुआ खाद बनाने के लिए आवश्यक कच्चा माल या मशीनरी क्या लगती है। तो केचुआ खाद बनाने के लिए जो कच्चा माल लगता है और जो मशीनरी प्रयोग में आती है उसके बारे में आपको बताना होगा। और लास्ट कॉन्सेप्ट है एक उत्तम फसल चक्र, जिस फसल चक्र की, जिस क्रॉप रोटेशन की हमने बात की थी, उस क्रॉप रोटेशन का उसके बारे में ही आपको थोड़ा सा जो है संक्षेप में या यहाँ पर इसको डिटरमाइन करना है, समझाना है, ठीक है ना। तो ये छह प्रश्न आपके लघु प्रकृति के, बस इतना आप लोग कर लीजिए। जिनका कल पेपर है उसके लिए ही मैंने यहाँ पर टाइम एक्स्ट्रा नहीं लिया है, फटाफट इस सेशन को कंप्लीट किया है, क्योंकि कल पेपर कुछ बच्चों के पेपर है और उनके पास इतना टाइम नहीं है कि यहाँ पर आधा घंटा एक घंटा दिया जाए, ठीक है ना। इसलिए मैंने फटाफट बिना कुछ डिस्कशन किए सेशन को कंप्लीट किया है। तो जिनका कल पेपर है उनके मेरी ओर से उनको सभी को बेस्ट ऑफ लक और अच्छे से पेपर दीजिए। रात का समय है, अभी आप लोग इन 20 प्रश्नों की सिर्फ 20 प्रश्न, जितना अभी तक आपने पढ़ा है ना अब ठीक है, उतना आप सब छोड़िए। अब जो 20 प्रश्न मैंने दिया है इस कॉन्सेप्ट को अपनी बुक के साथ मैच करना। अब आप कल पेपर है तो आंसर शीट डाउनलोड करने की आपको आवश्यकता नहीं है, आप अपनी बुक में ही इन कॉन्सेप्ट को मैच करते जाइए और रिवीजन लगाते जाइए, टाइम वेस्ट मत करना आप। लेकिन जिनके एग्जाम में अभी समय है वो लोग डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां से इसकी आंसर शीट डाउनलोड कीजिए, डाउनलोड करके और उसका लेक्चर देखने के बाद में हर एक क्वेश्चन को विस्तार से पढ़िए, 4 से 5 बार पढ़ना, सारे कॉन्सेप्ट अपने आप ईजी हो जाएंगे, समझ आ जाएंगे, पेपर बहुत ही बेहतरीन जाएगा। इसके अलावा कोई डाउट हो तो आप यूट्यूब पर हमें डायरेक्टली कमेंट कर सकते हैं, सेशन को लाइक कर सकते हैं। नहीं जुड़े हो अभी तक तो सब्सक्राइब के माध्यम से, सब्सक्राइब करने के माध्यम से आप हमारे साथ जुड़ सकते हो। इसके अलावा व्हाट्सएप पर कमेंट कीजिए, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको डेली हमारे सेशन के नोटिफिकेशन मिलते रहे, कोई लेक्चर आपसे नहीं छूटे। तो विशेष रूप से व्हाट्सएप सिर्फ व्हाट्सएप नंबर है, कॉलिंग नंबर नहीं है, कॉल ना करें कृपया करके। और टेलीग्राम पर ये LODHAJI CLASSES नाम से ग्रुप बना दिया गया है, इस ग्रुप को ज्वाइन कर ले तो वहां पर आपको सभी सेशन के लिंक प्रॉपर तरीके से मिलती रहेगी, डेली अपडेट मिलती रहेगी। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। बहुत धन्यवाद, thank you, thank you so much.